हाइकोर्ट की इंदौर खंडपीठ ने मध्यप्रदेश सरकार को बड़ा झटका देते हुए नगर निगम और नगर पालिका को घटाने बढ़ाने की प्रक्रिया पर स्टे लगा दिया है।
दरअसल राज्य सरकार ने जिला कलेक्टरों को नगर निगम और नगर पालिका के परिसीमन प्रक्रिया को पूर्ण करने के निर्देश दिए थे। इसके तहत नगर निगम में वार्डों की संख्या घटाई और बढ़ाई जा सकती है, लेकिन नगर निगम और नगर पालिका की सीमा घटाने बढ़ाने को लेकर राज्यपाल की अनुमति लेना जरूरी है, जो कि नहीं ली गई थी। इसी आधार पर सरकार द्वारा जारी निर्देशों के विरोध में इंदौर नगर पालिका निगम के एमआईसी सदस्य दिलीप शर्मा ने हाईकोर्ट में याचिका दायर कर सरकार के फैसले को चुनौती दी थी। इस प्रक्रिया को गलत बताते हुए कहा गया था कि परिसीमन के निर्देश राज्य सरकार नहीं दे सकती। निगम के अधिनियम के मुताबिक राज्यपाल की अनुमति आवश्यक है, जबकि राज्य सरकार ने सीधे कलेक्टर्स को परिसीमन के आदेश दे दिए थे। याचिका की सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से जवाब मांगा, लेकिन राज्य सरकार के जवाब से हाईकोर्ट संतुष्ट नहीं हुआ और इंदौर नगर निगम की परिसीमन की प्रक्रिया को गलत मानते हुए इस पर स्टे लगा दिया। याचिका पर अगली सुनवाई 2 दिसंबर को की जाएगी, जिसमें राज्य सरकार से विस्तृत में जवाब मांगा गया है।
इंदौर के साथ साथ पूरे मध्य प्रदेश के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने 23 फरवरी 2019 को एक नोटिफिकेशन जारी करके नगर पालिका और नगर निगमों की सीमा को छोटा बड़ा करने का अधिकार कलेक्टर को दिया था। उसको चुनौती देते हुए हमने ये कहा था कि ये अधिकार माननीय राज्यपाल जी का है, जिनके संज्ञान में लाए बिना इस प्रकार की कार्रवाई करना संविधान के और नियमों के विपरीत है। उसी नोटिफिकेशन के आधार पर इंदौर की नगर निगम सीमा को भी बढ़ाने का काम कलेक्टर ने नोटिफिकेशन जारी कर शुरू किया था, जिसमें ग्राम बांक और नैनोद को नगर निगम सीमा में शामिल करने की कार्रवाई शुरू की थी। हमने इसको असंवैधानिक होने के आधार पर चुनौती दी थी, जिस पर पाँच तारीख को सुनवाई हुई थी। आज माननीय न्यायालय ने आदेश दिया है कि उस नोटिफिकेशन जिससे कलेक्टर को अधिकार दिए गए थे और बांक नैनोद को शामिल करने का जो नोटिफिकेशन कलेक्टर ने जारी किया था, उस पर स्टे दिया गया है और सरकार को विस्तृत जवाब देने के लिए अवसर देते हुए दिसंबर में तारीख लगाई है।